तो हमने अभी तक जो भी चीज़ें सीखी हैं उसे हम यहाँ पर समराइज कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ ये बताया है कि जो एवरेज टेम्परेचर होता है लैंड पे वो वेरी करता है सीजनली, साथ ही डिक्रीज भी होता है इक्वेटर से जब हम पोल्स की तरफ जाते हैं और प्लेन से लेके माउंटेन टॉप्स तक भी हम टेम्परेचर के अंदर वेरिएशन को देखते हैं। फिर यहाँ पर ये बताया हुआ है कि जो थर्मल स्प्रिंग्स होते हैं और साथ ही जो डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट्स होते हैं वो एक यूनिक हैबिटेट फॉर्म करते हैं जहां पर जो एवरेज टेम्परेचर है वो 1000 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा एक्सीड कर जाता है। फिर यहाँ ये बताया है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर्स को टॉलरेट कर जाते हैं और इन्हें हम कहते हैं यूरीथर्मल ऑर्गेनिजम्स, जैसे कि कैट, डॉग एक्सेट्रा। यहाँ पर हम वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर देते हैं, तब तक आप इन पॉइंट्स को अपनी नोटबुक में नोट कर लें। फिर यहाँ पर ये बताया हुआ है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं जो टेम्परेचर की नैरो रेंज को ही टॉलरेट कर पाते हैं और उन्हें हम कहते हैं स्टीनोथर्मल ऑर्गेनिजम्स, जैसे कि फिश, रिप्टाइल एक्सेट्रा। यहाँ पर ये बताया हुआ है कि जो सॉल्ट की कंसंट्रेशन होती है जिसे हम मेजर करते हैं सैलिनिटी इन पार्ट्स पर थाउजेंड में, ये लेस देन 5% होती है इनलैंड वाटर्स में, 30 टू 35% ये देखी जाती है सी में और ये रहती है 100% से भी ज़्यादा कुछ हाइपर सेलाइन लगून्स में। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो वाइड रेंज ऑफ सैलिनिटीज को भी टॉलरेट कर जाते हैं और ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम कहते हैं यूरीहेलाइन ऑर्गेनिजम्स, जैसे कि ग्रीन क्रैब। यहाँ पर भी हम वीडियो को पॉज कर देते हैं, तब तक आप इन पॉइंट्स को भी अपनी नोटबुक में नोट कर लें। अगला यहाँ पर ये बताया है कि कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म भी होते हैं जो सिर्फ नैरो रेंज ऑफ सैलिनिटीज को ही टॉलरेट कर पाते हैं और उन्हें हम कहते हैं स्टीनोहेलाइन ऑर्गेनिजम्स। एग्जाम्पल है इसका गोल्डफिश। नेक्स्ट आपके सामने ये बताया हुआ है कि जो एनिमल्स होते हैं वो डायर्नल और सीजनल वेरिएशंस के टाइम पर लाइट इंटेंसिटी और ड्यूरेशन का इस्तेमाल करते हैं और इन्हें क्यूज की तरह यूज करते हैं, यानी लाइट इंटेंसिटी और ड्यूरेशन को वो वहां पर देखते हुए अपनी एक्टिविटीज को एडजस्ट करते हैं, जैसे कि उनकी फॉरेजिंग एक्टिविटीज, उनका रिप्रोडक्शन या फिर उनकी माइग्रेटरी एक्टिविटीज। सॉइल की कॉम्पोजिशन, उसका ग्रेन साइज और साथ ही एग्रीगेशन, ये सभी डिटरमिन करते हैं कि सॉइल की पर्कुलेशन और साथ ही वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कैसी होने वाली है। और इन सभी के साथ कुछ पैरामीटर्स जैसे कि पीएच, मिनरल कॉम्पोजिशन और साथ ही टोपोग्राफी, ये सभी मिलकर डिटरमिन करते हैं कि उस पर्टिकुलर एरिया का वेजिटेशन कैसे होने वाला है। यहाँ पर भी हम वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कर देते हैं, तब तक इन पॉइंट्स को भी सभी बच्चे अपनी नोटबुक में नोट कर लें। यहाँ पर आपके सामने कुछ रेफरेंस Questions दिए हुए हैं, इन Questions को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये सभी Questions इस टॉपिक पर बेस्ड हैं।